हाय, filmmaker का एक सपना होता है कि एक बहुत अच्छी फिल्म बनाए और अपने दर्शकों तक पहुंचाए। जब फिल्म बनाते हैं तो दर्शकों तक जब वो फिल्म पहुंचती है तो जो उनकी ऑडियंस होती है, यानी कि जो दर्शक होते हैं, वो उस फिल्म को देखते हैं और उसके बाद फिल्म को अच्छा या बुरा अपने हिसाब से वो डिसाइड करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं हाल ही में आई फिल्म COOLIE NO. 1, जो कि अमेजॉन प्राइम पर रिलीज हुई है, और इसी के साथ साथ आई है AK vs AK, जो कि नेटफ्लिक्स पे रिलीज हुई है। तो ये जानने के लिए कि कौन सी फिल्म आपके देखने की है और कौन सी फिल्म आपके लिए वेस्ट ऑफ टाइम है, बने रहिए मेरे साथ। Hi, my name is Amitansh and I am an independent filmmaker. आप देख रहे हैं मेरा Channel
Filmy Lalten. तो आइए थोड़ी रोशनी डालते हैं।
दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि हर filmmaker का एक सपना होता है कि वो फिल्म बनाए और अच्छी से अच्छी फिल्म बनाए, लेकिन जब आप रीमेक बनाते हैं, यानी कि जो पहले से ही सुपरहिट फिल्म है उस फिल्म को उठा के जब आप उसका रीमेक बनाते हैं तो प्रेशर डायरेक्टर पे बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, तो प्रेशर फिल्म पे बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, ACTORS पे बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि लोग फिल्म को बिना देखे ही कंपैरिजन करने लग जाते हैं। लोग पिछली फिल्म जो कि सुपरहिट हो चुकी थी उससे नई फिल्म जो कि जिसमें जो ACTORS काम कर रहे हैं, दोनों ACTORS की ACTING का कंपैरिजन करते हैं, स्टोरी का कंपैरिजन करते हैं और ये डिसाइड करने लग जाते हैं पहले से ही कि फिल्म अच्छी होगी या बुरी होगी। अब यहां पे प्रॉब्लम ये क्रिएट हो जाती है कि अगर थोड़ी सी भी चूक होती है और जो रीमेक बनी है नई फिल्म, अगर वो पुरानी फिल्म के आसपास तक भी नहीं पहुंच पाती तो दर्शक उस फिल्म का बायकॉट कर देते हैं, सीधा ही नेगेटिविटी और नेगेटिव पॉइंट्स देना स्टार्ट कर देते हैं। तो डायरेक्टर पे ये प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। जी हां, हम बात कर रहे हैं हाल ही में रिलीज हुई COOLIE NO. 1, जो कि अमेजॉन प्राइम पे रिलीज हुई है। इसके डायरेक्टर हैं David Dhawan जी। जी हां, COOLIE NO. 1 जो कि गोविंदा की फिल्म थी उसके भी डायरेक्टर थे David Dhawan जी, और इन्होंने अपने बेटे VARUN DHAWAN को लेके उस गोविंदा की COOLIE NO. 1 का रीमेक बनाया है, जो कि 2020 यानी कि दिसंबर 2020 में अमेजॉन प्राइम पे रिलीज की गई है। अब बात करते हैं इसकी स्टार कास्ट की। फिल्म के अंदर है VARUN DHAWAN जो कि COOLIE NO. 1 राजू का कैरेक्टर निभा रहे हैं। सारा अली खान जो करिश्मा कपूर ने रोल निभाया था वो सारा अली खान ने रोल निभाया है इस फिल्म के अंदर। इसके अलावा जावेद जाफरी जी, मनोज जोशी जी और, अ, राजपाल यादव जी, ऐसे कई बड़े स्टार्स। हाँ, परेश रावल जो कि कादर खान जी ने रोल निभाया था पुरानी फिल्म के अंदर, वो इस फिल्म के अंदर परेश रावल जी ने निभाया है। अ, दोस्तों, जब इतनी बड़ी स्टार कास्ट को हम लेते हैं तो एक प्रेशर ऑलरेडी होता है कि जब इतनी बड़ी स्टार कास्ट है तो फिल्म अच्छी ही होनी चाहिए। लेकिन अगर मैं बात करूं COOLIE NO. 1 जो कि VARUN DHAWAN की फिल्म जो अभी आई है, तो, अ, it's like कि आपने नाम अच्छा उठा लिया, सुपरहिट फिल्म आपने उठा ली, उसी की स्टोरी आपने कॉपी कर ली।
लेकिन यार अब थोड़ा सा अगर आप ACTING भी अच्छे से करा लेते, I mean to say Varun Dhawan, Sara Ali Khan, इतनी बड़ी स्टार कास्ट को लेके जब आप एक फिल्म बना रहे हो और उस फिल्म में अगर कहीं ना कहीं डायरेक्टर चूक करता है और ACTORS की जो ACTING है वो ओवर ACTING की साइड पे चली जाती है। आपने सही सुना, जब आप इस फिल्म को देखेंगे तो वो थोड़ा सा आपको फील होगा कि VARUN DHAWAN, सारा अली खान या जितने भी और सारे कैरेक्टर्स हैं जो कि अपनी अपनी ACTING के लिए माने जाते हैं, जाने जाते हैं, इस फिल्म के अंदर सबने थोड़ा सा ओवर एक्ट किया है। समहाउ कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि ये एक फिल्म बहुत जल्दबाजी में और अंडर प्रेशर रह के ये फिल्म बनाई गई होगी शायद, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि गोविंदा की जो फिल्म थी वो ऑलरेडी सुपरहिट फिल्म थी और उस फिल्म को उस फिल्म के आसपास मेंटेन करना इस फिल्म को, तो वो कहीं ना कहीं एक प्रेशर था ऑलरेडी, वो दिखता है इस फिल्म के अंदर। सभी ACTORS ने काफी हद तक ओवर ACTING की है। ACTING और ओवर ACTING, इन दोनों के अंदर एक बहुत एक थिन लाइन होती है। अगर आप इस साइड हैं तो आप एक अच्छा एक्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर आप उस साइड चले गए तो आप ओवर ACTING की तरफ चले गए। यानी कि जब आप डायलॉग बोल रहे हैं और एक्सप्रेशंस आप इतने लाउड दे रहे हैं, लाइक अगर मैं सारा अली खान की बात करूं तो उन्होंने अपने डायलॉग्स की डिलीवरी और अपने एक्सप्रेशंस इतने हायर साइड पर रखे हैं कि वो आपको देखने से ही पता चल जाता है कि ये बहुत ज्यादा ओवर ACTING हो रही है। गाने हैं, स्टोरी उन्होंने बिल्कुल सेम उठा ली। जब आप रीमेक कर रहे हो तो एटलीस्ट उसमें कुछ तो थोड़ा बहुत चेंज करो ताकि पब्लिक को कुछ नयापन देखने को मिले। VARUN DHAWAN ने जो ACTING की है, अब आपको एक सीन मैं याद दिलाता हूं जब गोविंदा को चार गुंडे वहां पे घेर लेते हैं पुरानी फिल्म के अंदर, और एक बोलता है तू पागल है और एक बोलता है कि तू तो मुझे भिखारी लगता है, तो वो अलग अलग कैरेक्टर्स के अंदर आके उन विलन्स को मारते हैं, उन गुंडों को मा, मारते हैं। यहाँ पे VARUN DHAWAN ने भी एक पूरा का पूरा वही सीन रिपीट किया है उसी तरीके से। एक उन्हें पागल बोलता है तो वो पागल की तरह मारते हैं, एक उन्हें भिखारी बोलता है तो वो भिखारी की तरह मारते हैं। लेकिन अगर आप दोनों फिल्मों के सीन को कंपैरिजन करेंगे, दोनों फिल्मों के सीन को आप देखेंगे और उनका कंपैरिजन करेंगे तो Govinda is far better than this. मतलब जो VARUN DHAWAN ने किया है गोविंदा उससे बहुत फार बेटर करके गए थे। तो यहाँ पे शायद David Dhawan जी के ऊपर एक प्रेशर होगा कि वो एक लेवल मेंटेन करके रखना है, बट समहाउ ये फिल्म उस COOLIE NO. 1 के आसपास भी नहीं ठहरती। तो अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है, अगर आपके पास बिल्कुल फ्री आप बैठे हैं, कुछ भी आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा, तो I suggest कि आप ये COOLIE NO. 1 ज़रूर देख सकते हैं, क्योंकि बच्चों के मतलब की फिल्म है और 10-12 साल के बच्चे इस फिल्म को देख के ज़रूर खुश होंगे, उनको मज़ा आएगा ये फिल्म देखने में। बट अगर आप एक अच्छा सिनेमा देखना चाहते हैं तो I am sorry to say, इतनी बड़ी स्टार कास्ट को लेके भी COOLIE NO. 1 I mean आपको डिसअपॉइंट ही करने वाली है। और अब हम आगे बात करते हैं, इसी के साथ रिलीज हुई एक फिल्म AK vs AK। जी हाँ दोस्तों, AK अब हम बात करते हैं इसी के साथ नेटफ्लिक्स पे रिलीज हुई फिल्म AK vs AK, जहां लोग इतनी कॉमेडी की तरफ भाग रहे हैं या एक आ, फालतू की ओवर एक्टिंग करके लोगों को हंसाने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं एक पैरेलल सिनेमा चल रहा है। I mean AK vs AK, जिसमें ANIL KAPOOR, अनुराग कश्यप, सोनम कपूर, हर्षवर्धन कपूर, बोनी कपूर, जो ANIL KAPOOR जो कैरेक्टर हैं इस फिल्म के अंदर, उनकी बेटी का रोल सोनम कपूर ने ही किया है और उनके बेटे का जो रोल है वो हर्षवर्धन कपूर ने ही किया है, उनके बड़े भाई का रोल बोनी कपूर ने ही किया है। बड़ी ही इंटरेस्टिंग स्टोरी की जो स्टार्ट होता है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। मैं आपको पहले ये बताना चाहता हूं, अनुराग कश्यप एक डायरेक्टर का रोल प्ले कर रहे हैं और फिल्म की स्टार्टिंग में ANIL KAPOOR और जो अनुराग कश्यप हैं, यानी कि AK vs AK, इन्हीं के ऊपर फिल्म का टाइटल रखा गया है। ये दोनों एक इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं एक शो में और वहां पे इनकी कुछ अनबन हो जाती है, जिसके करके अनुराग अनुराग कश्यप को सबके सब बायकॉट कर देते हैं और उन्हें एज अ डायरेक्टर फिल्मों से अपनी निकालने लग जाते हैं। बट वहां पे वो एक प्लान करते हैं कि ANIL KAPOOR को एक अपनी फिल्म में लेकर आने का एक प्लान करते हैं और जो फिल्म होती है वो कहते हैं ये रियल फिल्म है, रियल सिनेमा है, इसमें आपको चोट भी असली लगेगी, इसमें आपको भागना भी असली होगा, ब्लड भी असली आपका निकलेगा, हंसी आएगी तो नहीं, हंसी नहीं आएगी, एक्चुअली ऐसा अनुराग कश्यप जी ने कहा था। और कमाल की बात तो यह है कि जब आप इस फिल्म को देखना शुरू करते हैं, आप फिल्म के साथ इतना अच्छे तरीके से बंध जाते हैं, आपको ये फिल्म देखने में इतना मजा आता है। इंटरेस्टिंग एक स्टोरी के साथ कि एक बाप की जो बेटी है उसे किडनैप कर लिया गया है और वो बाप एक सुपरस्टार है, वो जहां भी जाता है लोग उसके आसपास सेल्फी खिंचवाने के लिए खड़े हो जाते हैं। Anurag Kashyap as a director जब वो वहां पे जाते हैं तो लोग यही सोचते हैं कि कोई फिल्म की शूटिंग हो रही है और यहाँ पे यहाँ पे अनुराग कश्यप इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं, बट ये सब फिल्म के अंदर रियल में हो रहा होता है। तो जो एक बाप का जो स्ट्रगल दिखाया गया है और उस बाप का कैरेक्टर जो ANIL KAPOOR जी ने किया है वो आपको देखने में बहुत मजा आने वाला है। फिल्म की स्टोरी आप एंड तक जब आप देखते जाते हैं तो आपको एक आ, समझ नहीं आता कि अब आगे क्या होने वाला है। सोनम कपूर जो कि किडनैप हो चुकी है वो मिलेगी या नहीं मिलेगी, ANIL KAPOOR एज अ हीरो वो जो इतनी बड़ी बड़ी फिल्मों में अपना एक हीरो की छाप वो छोड़ के गए हैं, रियल लाइफ में अपनी बेटी को बचा पाएंगे कि नहीं बचा पाएंगे। बट लास्ट में आके एक ट्विस्ट के साथ फिल्म एक टर्न लेती है और वहां पे एक स्टोरी थोड़ी सी एकदम डिफरेंट मोड पे आके, डिफरेंट टर्न पे आके खड़ी हो जाती है। तो वो डिफरेंट टर्न क्या है, अनुराग कश्यप उसमें क्या फंसते हैं या बचते हैं, ANIL KAPOOR अपनी बेटी सोनम कपूर को बचा पाते हैं या नहीं बचा पाते, इसके लिए आप नेटफ्लिक्स पे जाके AK vs AK जरूर देखिए। तो दोस्तों आज हमने बात की दो फिल्मों की, एक COOLIE NO. 1 और AK vs AK। जहां COOLIE NO. 1 मैंने आपको बताया कि इतनी बोरिंग और इतनी एक कॉपी की गई एक फिल्म है जिसमें कुछ भी आपको नया देखने को नहीं मिलेगा। और सेकंड थिंग, जब आप AK vs AK देखते हैं तो आपको एक बहुत नई कहानी देखने को मिलेगी, नई स्टोरी देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं कि इससे ACTORS को क्या सीखने को मिलता है, क्योंकि जब भी हम किसी फिल्म का REVIEW करते हैं तो मैं आपको ये जरूर बताता हूं कि जो नए स्ट्रगलिंग ACTORS हैं उनको इससे क्या सीखने को मिला, या नए FILMMAKERS हैं उनको इससे क्या सीखने को मिला। ACTING की अगर हम बात करते हैं for new beginners, for new actors, तो जैसा मैंने आपको बताया कि अगर आप ओवर ACTING की साइड पे चले जाते हैं तो चाहे जितनी भी अच्छी आप फिल्म हो, जितना भी अच्छा डायरेक्टर हो, लेकिन अगर आप उसको ओवर the top कर रहे हैं, ओवर ACTING की साइड पे जा रहे हैं, तो एक अच्छी कहानी, अच्छा डायरेक्टर होने के बावजूद भी आपकी फिल्म गड्ढे में चली जाएगी, खराब हो जाएगी। तो ACTORS को यह ध्यान रखना पड़ेगा कि जब आप एक्ट कर रहे हैं तो वो आप एक ऐसे लेवल पे एक्ट करिए कि वो अच्छी ACTING की तरफ आए, ओवर ACTING की तरफ ना चला जाए, ताकि जब पब्लिक आपको देखे तो वो आपसे रिलेट कर पाए। और इस चीज को सीखना है अगर आपने तो आप AK vs AK जरूर देख सकते हैं, क्योंकि ANIL KAPOOR और अनुराग कश्यप ने जो ACTING की है वो एक बहुत अच्छी ACTING की तरफ आती है, ओवर ACTING की तरफ नहीं जाती। तो इन दोनों फिल्मों को जब आप देखेंगे तो मेरी बात से आप रिलेट कर पाएंगे। सेकेंड थिंग, जो FILMMAKERS हैं उनके लिए एक बहुत अच्छी चीज आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, बहुत अच्छी चीज आपको एक, अ, सीखने को मिलती है कि चाहे आप स्टार कास्ट जितनी भी अच्छी ले लें, स्टोरी आपके पास जितनी भी अच्छी हो, लेकिन अगर आप उनसे एक्ट ही नहीं करवा पा रहे, आपको ये नहीं पता कि जो आपकी फिल्म के जो कैरेक्टर्स हैं वो कहां तक उन्होंने चिल्लाना है, कहां तक उन्होंने लाउड बोलना है, कहां तक उन्होंने किस, अ, टोन पे बात करनी है, ये सब डिसीजंस एक डायरेक्टर के होते हैं जब वो सजेस्ट करते हैं, अ, ACTORS को कि आप किस डायलॉग को किस पेस पे किस लेवल पे आप बोलेंगे ताकि वो एक ओरिजिनल और अच्छी ACTING निकल के आए। कुछ ACTORS अपने आप बिना समझाए, जो एक फाइन ACTORS होते हैं वो बिना समझाए भी उसको परफॉर्म कर जाते हैं, लेकिन कुछ ACTORS जिन्हें समझ में नहीं आता, थोड़ी सी कंफ्यूजन रहती है, तो वो डायरेक्टर की हेल्प लेते हैं। डायरेक्टर उन्हें पूरा कैरेक्टर समझाता है, रोल समझाता है, तब वो उसको अपनी चीज़ को निकाल के देते हैं, तब वो अच्छी ACTING की तरफ उनकी ACTING जाती है और एक अच्छी चीज़ निकल के आती है। बट अगर मैं आपसे बात करूं कि FILMMAKER जो डायरेक्टर है उसे ही नहीं पता कि उसका कैरेक्टर क्या परफॉर्म करने वाला है, उसका कैरेक्टर जो वो एक्टर है जो उस फिल्म के अंदर वो कैरेक्टर प्ले कर रहा है वो उसको कितने लेवल तक चिल्लाना है, कितने लेवल तक लाउड एक्सप्रेशंस देने हैं, तो फिल्म क्या बनने वाली है, फिल्म जीरो हो जाएगी और फिल्म फ्लॉप हो जाएगी, क्योंकि पब्लिक को वो फिल्म पसंद में नहीं आने वाली। तो जो FILMMAKERS हैं उनके लिए ये दोनों फिल्में देखना जरूर बनता है, तभी वो डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि अच्छी स्टार कास्ट के होने के बावजूद दोनों फिल्मों में अच्छी स्टार कास्ट है।
VARUN DHAWAN अपनी ACTING के लिए अगर आप बदलापुर देखेंगे तो माइंड ब्लोइंग फिल्म है, क्या ACTING की है VARUN DHAWAN ने। लेकिन एट द सेम टाइम जब आप COOLIE NO. 1 देख रहे हैं तो पता नहीं वो गोविंदा को फॉलो क्यों कर रहे हैं, गोविंदा की ACTING कॉपी क्यों कर रहे हैं, I don't know. अगर इसको वो अपने तरीके से करते, अच्छे तरीके से करते तो शायद, अ, उनको ये फिल्म और अच्छी बन सकती थी। But what I think is कि शायद डायरेक्टर ने उन्हें बोला होगा ऐसा करने के लिए, व्हाटएवर, जो भी रीज़न रहा होगा। तो filmmakers को ये देखना पड़ेगा कि सिर्फ अच्छी स्टार कास्ट लेके, अच्छी स्टोरी लेके वो अच्छी फिल्म नहीं बना सकते। ACTING करवाना, क्या कैरेक्टर कितने लेवल तक परफॉर्म करेगा, ये आपको एज अ filmmaker पता होना चाहिए। तो दोस्तों आज मैं अपनी बात यहीं पे खत्म करूंगा। अगर आपको इस सेशन से कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस लिंक को अपने उस फ्रेंड को जरूर सेंड करिए जो एक्टर बनना चाहता है या जो filmmaker बनना चाहता है। बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए Filmy Lalten। Thank you.